Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहां पर आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश विधानसभा का एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, मध्य प्रदेश लेजिस्लेटिव असेंबली के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस नोटिफिकेशन का। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मेंशन किया गया है मध्य प्रदेश विधानसभा सचिवालय में सहायक ग्रेड थ्री, स्टेनोटाइपिस्ट और Security Guard के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाली गई है। अब बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में और साथ ही साथ सैलरी के बारे में। सबसे पहले सहायक ग्रेड थ्री के लिए टोटल पोस्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे चालीस रखा गया है। पे स्केल रहेगा उन्नीस हजार पांच सौ से बासठ हजार रुपए तक का। स्टेनोटाइपिस्ट की बात करें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दो रखे गए हैं, जिसमें आपका उन्नीस हजार पांच सौ से बासठ हजार तक का पे स्केल रहेगा। नेक्स्ट आता है security guard, total number of post रखा गया है थर्टीन, उन्नीस हजार पांच सौ से लेकर के बासठ हजार तक की यहाँ पे आपकी सैलरी रहेगी। क्लियर है? तो ये तो बात हो गई हमारे पोस्ट की और सैलरी की। अप्लाई कैसे करेंगे तो सबसे पहले मध्य प्रदेश विधानसभा के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप अप्लाई करेंगे। जैसे ही वीडियो चैनल पे अवेलेबल होगा आपको सारी चीजें वहां पर देखने को मिल जाएंगी, इंक्लूडिंग ऑफिशियल वेबसाइट्स। क्लियर है? चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे कि क्या-क्या चीजें रहेंगी। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट डेट, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जो है ग्यारह अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है। लास्ट डेट रखा गया है दस नवंबर को। ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन का आपका परीक्षा शुल्क जमा करने की तिथि रखी गई है दस नवंबर और फाइनल सबमिशन का डेट भी रखा गया है दस नवंबर। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहेगी। सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो चलते हैं हम यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर। ठीक है, पहला आपका सहायक ग्रेड थ्री के लिए ध्यान रखेंगे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है चालीस, ग्रुप सी का जॉब है, वेतनमान उन्नीस हजार पांच सौ से बासठ हजार। इसके अलावा प्रसारित वेतन, वेतन मैट्रिक्स लेवल के महंगाई भत्ता और अन्य भत्ते आपको दिए जाएंगे। सबसे पहले आपको तीन वर्ष की प्रोबेशन पीरियड पे रखा जाएगा, then after आपका परमानेंट जॉब किया जाएगा। Essential educational qualification twelfth required है, ध्यान रखिएगा टेन प्लस टू पास होना चाहिए हायर सेकेंडरी। इसके अलावा मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग के अनुसार विश्वविद्यालय से एक वर्षीय कंप्यूटर कंप्यूटर डिप्लोमा आपका रिक्वायर्ड है, ध्यान रखिएगा एक वर्ष का कंप्यूटर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट। जैसे आपने पीजीडीसीए कर लिया है या डीसीए कर लिया है या एडीसीए कर लिया है तो भी आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको मध्य प्रदेश यानी कि मैप आईटी से सीपीसीटी का प्रमाण पत्र या स्कोर कार्ड रिक्वायर्ड है। ठीक है, नेक्स्ट पोस्ट आता है स्टेनो का। स्टेनो का भी सेम पे स्केल है, रिक्वायरमेंट है टेन प्लस टू क्लियर होना चाहिए और इसके अलावा हायर सेकेंडरी के साथ साथ विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, अगेन आपका हिंदी में, हिंदी टाइपिंग में आपको 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा फाइव मिनट का 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से ध्यान रखिएगा 400 शब्दों का डिक्टेशन दिया जाएगा और 25 मिनट की अवधि में टंकन टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा इन सारी चीजों को। नेक्स्ट आता है Security Guard. Security Guard में भी आपका सेम क्राइटेरिया रखा गया है पेमेंट का। इसके अलावा टेन प्लस टू होना चाहिए या फिर आप किसी भी ग्रेजुएट हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हो। इसके अलावा पुलिस विभाग में कांस्टेबल के लिए विहित स्वास्थ्य एवं शारीरिक मानदंड को यहाँ पे वरीयता दी जाएगी, यानी पुलिस विभाग में जिस तरीके से हेल्थ एंड फिजिकल रिक्वायरमेंट होती है सेम यहां पर अप्लीकेबल होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया एज का, तो ध्यान रखेंगे एज के क्राइटेरिया की अगर मैं आपसे बात करूं तो एक एक दो हजार बाईस यानी कि एक जनवरी 2022 को मिनिमम 18 इयर्स मैक्सिमम 40 इयर्स होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आयु सीमा में छूट दी जाएगी गवर्नमेंट के नॉर्म से, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट्स को। क्लियर है, यहाँ पे बाकी सारी चीजों के बारे में बताया गया है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पे आय का प्रमाण पत्र लगाना होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है अनापत्ति प्रमाण पत्र। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो नॉन, ठीक है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी आपका रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। अगर आपके ऊपर कोई क्रिमिनल केस है, क्रिमिनल केस आपके ऊपर लगा हुआ है तो आपको यहाँ पे भरने में कोई भी यहाँ पर अप्लीकेबिलिटी अलाउ नहीं की जाएगी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट यहां पर आपको बताया गया है कि किस आधार पे आपकी सदस्यता, सॉरी आपकी एप्लीकेशंस को, ठीक है, आपके एप्लीकेशंस को रिजेक्ट किया जाएगा। इसके बाद आता है आपका चयन प्रक्रिया। तो ध्यान रखिएगा चयन प्रक्रिया जो है, चयन प्रक्रिया जो है यहां पर आपको रिटन एग्जाम के आधार पर होगा और साथ ही साथ skill test के आधार पर चयन प्रक्रिया किया जाएगा, या फिर इसके साथ साथ आपका पर्सनल interview भी लिया जा सकता है। क्लियर। नेक्स्ट आता है कि आपका एप्लीकेशन फी कितना लगेगा, तो ध्यान रखेंगे साढ़े चार सौ रुपए, साढ़े चार सौ रुपए किसको लगेंगे यहां पर, जनरल कैंडिडेट को, और वीकर सेक्शन जो कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है ईडब्ल्यूएस, उनको यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज देना है। क्लियर रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे एससी एसटी कैंडिडेट को कोई फी नहीं देना है। कुछ यहाँ पर आपको इंटरप्रिटेशंस के बारे में बताया गया है कि क्या क्या चीजें रहेंगी, तो ध्यान रखिएगा। चयन के लिए वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न होंगे उसकी टोटल मार्क्स होगी 50। इसके अलावा आपका कौशल परीक्षा जो कि skill test होता है 50 एंड interview आपके 15 मार्क्स के हो सकते हैं। क्लियर रहेगा। ऑनलाइन वस्तुनिष्ठ प्रश्न में ध्यान रखिएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। इस क्वेश्चन में से इस क्वेश्चन में से आपका निगेटिव मार्किंग की भी कंडीशन बनाई जाएगी। क्लियर है। यहां पे आपको सामान्य ज्ञान ध्यान रखिएगा, सिलेबस के बारे में बताया गया है कि टायर वन का एग्जाम जो होगा written exam, written exam जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के होंगे, कंप्यूटर बेस्ड होंगे, इसके लिए आपको यहाँ पे सिलेबस दे दिया गया है। मध्य प्रदेश का जनरल नॉलेज आपको पता होना चाहिए, पहला मध्य प्रदेश का जनरल नॉलेज आपके पास होना चाहिए। नेक्स्ट आता है कंप्यूटर नॉलेज के बारे में। सेकेंड आता है आपका ऑनलाइन आवेदन ऑनलाइन आवेदन करने के संबंध में निर्देश एवं जानकारी। ठीक है, मध्य प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो सिलेबस में दो चीजों को रखा गया है, मध्य प्रदेश का जनरल नॉलेज और कंप्यूटर का नॉलेज। नेक्स्ट आता है कि कैसे आप अप्लाई करेंगे, तो ऑफिशियल वेबसाइट w w w dot m p vidhan Sabha dot N I C dot in पर जाकर के आप अप्लाई करेंगे और हर एक प्रोसीजर्स को जिस तरीके से यहाँ पे आपको स्टैब्लिश करके बताया गया होगा उसके आधार पर फर्दर आप प्रोसीड करेंगे और सारी चीजों के बारे में अपडेट करेंगे। रिक्विसाइट फील्ड को वहां पे रिक्वायर्ड फील्ड को आप कंप्लीट करेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रिंट अपने पास रखेंगे फ्यूचर रेफरेंस के लिए। अगर कोई आपके पास आपकी जाति से रिलेटेड, आपके आय से रिलेटेड कोई प्रमाण पत्र है तो उसको भी यहां पर अपलोड करना होगा। ओके, तो गाइस ध्यान रखिएगा, mp vidhansabha का ये एक अच्छा असिस्टेंट ग्रेड में अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छा खासा पोस्ट है। अगर आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है इसके, इसके कंप्लीट क्राइटेरिया को मैच कर रहा है तो ओके, गवर्नमेंट जॉब है, पहले तीन साल प्रोबेशन पे रहेंगे आप, प्रोबेशन के दौरान भी आपको सारी एमिनिटीज दी जाएगी, देन आफ्टर आपको परमानेंट किया जाएगा। क्लियर है? तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए हमारे चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.